हेलो बच्चों, this is Dolly Sharma, your own chemistry ma'am. Welcome you all in the Competition Wallah channel. और हम Mind Map series में आज कवर करने वाले हैं topic that is IUPAC nomenclature, IUPAC naming. तो Mind Map series का अपना पर्पस क्या है बेटा? हमारे पास बहुत कम टाइम रह गया है और हमारा पर्पस है कि जितने कम समय में आपका हम वो मैक्सिमम टॉपिक कवर कर पाए जहां से आपका क्वेश्चन बन सकता है NEET के लिए। क्लियर? तो IUPAC nomenclature सारे चैप्टर्स का फर्स्ट टॉपिक होता है, जितने भी ऑर्गेनिक के चैप्टर्स हैं, चाहे हेलो एल्केन, हेलो एनिलीन ले लो, अमीन ले लो, एरीन्स ले लो, ईथर ले लो, अल्कोहल ले लो, किसी भी चैप्टर में। तो आज हम जितना ब्रीफ में इसके कॉन्सेप्ट को समझेंगे, क्योंकि एग्जाम्पल्स तो लिमिटलेस होते हैं, जितने भी एग्जाम्पल्स करें उस बेसिक को हम अपना स्ट्रॉन्ग कर लेते हैं, ताकि किसी भी चैप्टर में बेटा जब कन्वर्जन बेस्ड क्वेश्चन भी आ जाते हैं तो उस केस में वहां पर कौन सा रिएजेंट यूज होगा, लेकिन कन्वर्जन के नेम जो उसने दिए अगर वो IUPAC nomenclature है तो हमें कंपाउंड बनाना आना चाहिए और कंपाउंड का नॉमेनक्लेचर करना आना चाहिए। तो उसके लिए हम डिस्कस करने वाले हैं बेटा that how to write a nomenclature, कैसे किसी भी कंपाउंड का नॉमेनक्लेचर लिखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं बेटा IUPAC nomenclature लिखने का एक पर्टिकुलर फॉर्मूला होता है। वो फॉर्मूला क्या है उसे ध्यान से देखना बेटा। सबसे पहले, सबसे पहले क्या करते हैं, किसी का भी हम जब नॉमेनक्लेचर कर रहे हैं पहले क्या लिखा जाता है, प्रीफिक्स। प्रीफिक्स नाम ही ऐसे अराइज हुआ है जिसको पहले हम लिख रहे हैं। उसके बाद आती है हमारी रूट वर्ड और उसके बाद लास्ट में हमारे पास आता है सफिक्स। अब ये जो हमारे पास प्रीफिक्स है इसमें दो तरह के प्रीफिक्स होते हैं, सेकेंडरी पहले होता है, देन प्राइमरी, फिर रूट वर्ड, फिर उसके बाद primary suffix, then secondary suffix. तो वो क्या पूरा फॉर्मेट है वो मैं आपको बता देती हूँ, जिससे आप किसी भी चैप्टर के किसी भी कंपाउंड का नॉमेनक्लेचर एक पर्टिकुलर रूल के साथ कर सकते हो। And that is a kind of mathematical formula you can apply in any case. Clear बच्चा? तो ध्यान से देखना, सबसे पहले प्रीफिक्स को कैसे लिखते हैं। सबसे पहले हम रिप्रेजेंट करते हैं बेटा सब्सटीट्यूएंट्स को, सब्सटीट्यूएंट्स विद दियर पोजीशन। सबसे पहले रिप्रेजेंट किया जाता है सब्सटीट्यूएंट्स को उनकी पोजीशन के साथ। क्लियर बेटा? उसके बाद हम किसे रिप्रेजेंट करते हैं बेटा? उसके बाद हम साइक्लो वर्ड यूज करते हैं। साइक्लो इज यूज्ड इफ, अगर कंपाउंड कैसा है, इफ कंपाउंड इज साइक्लिक, तो हम क्या वर्ड यूज करेंगे बेटा, साइक्लो। उसके बाद हमारे पास क्या आता है बेटा, रूट वर्ड। रूट वर्ड क्या रिप्रेजेंट करता है, it shows the number of carbon atom in the parent chain. जो हमारी पेरेंट चेन है उसमें कितने कार्बन एटम्स है ये हमें उसके बारे में बताता है। एक कार्बन है तो क्या यूज करेंगे, है ना, दो कार्बन है तो हम क्या यूज करेंगे। सफिक्स हमारे पास दो टाइप का आता है, सबसे पहले primary then secondary. Primary suffix सबसे पहले हम लिखते हैं तो उस केस में क्या होता है, वो हमें अनसैचुरेशन के बारे में बताता है। Tells about unsaturation, tells about unsaturation. तो उस केस में अगर सिंगल बॉन्ड है तो उसके लिए हम सफिक्स यूज करते हैं एन, डबल बॉन्ड है तो उसके लिए हम यूज करते हैं ईन, और ट्रिपल बॉन्ड है तो उसके लिए हम सफिक्स यूज करते हैं आयन। नेक्स्ट बेटा लास्ट में हमारे पास क्या आ जाता है, फंक्शनल ग्रुप। और तो हम लास्ट में किसे रिप्रेजेंट करते हैं बेटा, functional group, functional group with their position, with their position. ये बेटा वो मैथमेटिकल फॉर्मूला है जो आपको एकदम क्लियर रखना है कि सबसे पहले क्या लिखा जाता है, सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट्स लिखे जाते हैं विद their position. फिर अगर कंपाउंड साइक्लिक है तो साइक्लो वर्ड यूज होता है। उसके बाद आप पेरेंट चेन की रूट वर्ड को रिप्रेजेंट करोगे। उसके बाद बेटा हम बात करेंगे अनसैचुरेशन की। अगर सिंगल बॉन्ड है तो एन, डबल बॉन्ड है तो ईन, और ट्रिपल बॉन्ड है तो आयन। क्या बेटा, ट्रिपल बॉन्ड है तो आयन। अब इस केस में ध्यान से देखना बेटा, that is the format, ये याद रखना बस, ये आपका फॉर्मेट है, कैसे किसी फॉर्मूले को लिखा जाता है, कैसे किसी का IUPAC nomenclature किया जाता है। ध्यान से देख लो बेटा इस फॉर्मूले को जल्दी से। अब यहाँ पर लिखी हुई हर एक टर्म को मैं आपको बता देती हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं बेटा कि सब्स्टिट्यूएंट्स क्या होते हैं। ये वो ग्रुप ऑफ एटम्स होते हैं जो उस कंपाउंड की फिजिकल प्रॉपर्टी को डिफाइन करते हैं। साइक्लिक, कोई भी कंपाउंड ओपन चेन है या साइक्लिक है, ये हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर वो साइक्लिक है तो प्रीफिक्स यूज होता है साइक्लो। नेक्स्ट बेटा रूट वर्ड, जो आपने longest chain of carbon select किया हुआ होता है, जिसे आप पेरेंट चेन बोलते हो, उसमें अगर एक कार्बन है, है ना, अगर मान लो एक कार्बन है तो उसके लिए यूज होता है मिथ, है ना। दो कार्बन है तो उसके लिए यूज होता है इथ, तीन कार्बन है तो उसके लिए यूज होता है प्रॉप, चार कार्बन है तो उसके लिए यूज होता है but, then pent, hex, hept, oct, non, dec. ये हमें बताता है अनसैचुरेशन के बारे में। अगर उस कंपाउंड में सारे सिग्मा बॉन्ड हैं तो उसमें आप सफिक्स यूज करते हो प्राइमरी एन, अगर डबल बॉन्ड है ईन, और ट्रिपल बॉन्ड है आयन, और उस केस में पोजीशन भी मेंशन की जाती है।
लास्ट में बात करते हैं बेटा फंक्शनल ग्रुप। फंक्शनल ग्रुप क्या होता है? Functional group is just like जंगल में राजा एक ही होता है। तो जंगल में राजा एक ही होता है तो वो उस कंपाउंड में एक ही फंक्शनल ग्रुप होता है जो कि सीनियर मोस्ट होता है, बाकी सब सब्स्टिट्यूएंट्स की तरह कंसीडर किए जाते हैं। तो फंक्शनल ग्रुप जो आपके पास होता है उसमें बस एक चीज का ध्यान रखना है कि उसका सफिक्स लिखा जाता है विद their position. Clear बेटा? ये हमारे पास वो मैथमेटिकल फॉर्मूला होता है जिससे हम किसी भी कंपाउंड का नॉमेनक्लेचर कर सकते हैं। एक बार बात कर लेते हैं इस रूट वर्ड की। तो रूट वर्ड में अगर हमारे पास लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन में एक कार्बन है तो उसके लिए हम यूज करते हैं मिथ, दो कार्बन है तो उसके लिए हम यूज करते हैं इथ, तीन कार्बन है तो यूज करते हैं प्रॉप, चार के लिए ब्यूट, पांच के लिए पेंट, छह के लिए हेक्स, नेक्स्ट सात के लिए हेप्ट, आठ के लिए ऑक्ट, नौ के लिए अगर हमारे पास नाइन कार्बन है तो उसके लिए, और टेन कार्बन है तो उसके लिए। अगर नाइन कार्बन है तो उसके लिए यूज करते हैं नॉन, और टेन कार्बन है तो उसके लिए यूज करते हैं डेक। क्लियर बेटा? तो ये जो हमारे पास लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन होता है उसको, उसमें हम इसके बेसिस पर बताते हैं। क्लियर बेटा? नेक्स्ट हम बात करते हैं प्रायोरिटी ऑर्डर फॉर नंबरिंग। देखो कोई भी कंपाउंड है उसका हमें नॉमेनक्लेचर करना होता है। तो बेटा जब भी हम उसका नॉमेनक्लेचर करते हैं ऑर्गेनिक में, हम सबसे पहले सिलेक्ट करते हैं क्या, लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन, जिसमें हम ब्रांचेस को कंसीडर नहीं करते। लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन को सिलेक्ट करने के बाद कोशिश करनी है कि फंक्शनल ग्रुप उसमें होना ही चाहिए। क्लियर? अब उस केस में नंबरिंग करनी है, क्योंकि अगर सब्स्टिट्यूएंट हुआ, फंक्शनल ग्रुप हुआ या एन ईन आयन हुआ तो वहां पर पोजीशन आती आती है। तो उस केस में क्या प्रायोरिटी ऑर्डर होता है नंबरिंग का? जब भी हमारे पास प्रेजेंट हो नंबरिंग करने के लिए तो उस केस में क्या करना है बेटा, सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दी जाती है फंक्शनल ग्रुप को, उसको हमेशा वन पोजीशन दी जाएगी हमेशा। अगर किसी भी कंपाउंड में एक से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है तो उनमें से जो सीनियर मोस्ट फंक्शनल ग्रुप है उसको वन पोजीशन देना है, बाकी सबको फिर सब्स्टिट्यूएंट मानना है, और उनको सब्स्टिट्यूएंट मानते हुए अब प्रायोरिटी किसको देनी है बेटा, सेकंड प्रायोरिटी डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड को, डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड को। डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड अगर इक्वल पोजीशन पर आ रहे हैं तो ज्यादा प्रायोरिटी डबल बॉन्ड को। उसके बाद लास्ट में सब्स्टिट्यूएंट्स को आप कंसीडर करेंगे। तो जब भी आपने लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन को सिलेक्ट किया, उसके बाद आपको नंबरिंग करना है। क्लियर? यही पॉइंट लिखा हुआ है बेटा जो मैंने अभी आपको समझाया। क्या समझाया बेटा? कि अगर किसी भी कंपाउंड में एक से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, क्या if more than one functional group, functional group is just like जंगल में राजा, और जंगल में राजा एक ही होता है। क्लियर? तो जब भी एक से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होंगे, are present, then for nomenclature senior most functional group is treated as main functional group. जो सीनियर मोस्ट है बेटा उसको हम किसकी तरह कंसीडर करेंगे? जो हमारा मेन फंक्शनल ग्रुप है। एंड इट्स सफिक्स, और उसका क्या यूज किया जाएगा? Suffix. And all others are treated as substituent. अब बाकी सबको हम किसकी तरह कंसीडर करेंगे? सब्स्टिट्यूएंट, और उनका प्रीफिक्स लिखा जाएगा अब, क्योंकि अब तो वो सब्स्टिट्यूएंट हो गए, अब वो फंक्शनल ग्रुप नहीं है, तो उनका प्रीफिक्स लिखा जाएगा उनकी पोजीशन के साथ, आर रिटन अल्फाबेटिकली। ये जो पॉइंट है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है बेटा। क्लियर? क्योंकि अभी हम एग्जाम्पल प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये गो थ्रू करवाएँगे बेटा। नेक्स्ट और क्या की पॉइंट है? अब क्योंकि अगर हमने जिक्र कर ही लिया है, अगर हमने जिक्र किया है सीनियर मोस्ट फंक्शनल ग्रुप का, तो क्या प्रायोरिटी ऑर्डर है हमारे पास, क्या हमारे पास एक ऑर्डर है इनकी नंबरिंग का? क्लियर? तो ये हमारे पास किसका ऑर्डर हो गया बेटा, है ना, ऑर्डर ऑफ, ये प्रायोरिटी ऑर्डर है किसका, that is seniority of functional group, seniority of functional group. तो ध्यान से देखो बेटा, सबसे ज्यादा प्रायोरिटी किसको मिलता है? सबसे ज्यादा प्रायोरिटी मिलता है बेटा दैट इज कार्बोक्सिलिक एसिड। क्या है बेटा सबसे ज्यादा प्रायोरिटी में? That is carboxylic acid. उसके बाद सेकेंड प्रायोरिटी होती है सल्फोनिक एसिड, याद रखना है बेटा, सल्फोनिक एसिड। उसके बाद कार्बोक्सिलिक एसिड, सल्फोनिक एसिड के बाद सारे के सारे कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव्स आ जाते हैं। क्या है बेटा? जैसे कि ये आ गया एस्टर, है ना, फिर हो गया एसिड क्लोराइड, उसके बाद हमारे पास आ गया दैट इज अमाइड, उसके बाद आ गया साइनाइड, उसके बाद आ गया आइसोसाइनाइड, उसके बाद आ गया एल्डिहाइड, उसके बाद आ गया that is keto group, aldehyde, ketone, ये हो गया अल्कोहल, ये हो गया थायोल, ये हो गया अमीन, ये हो गया एल्कीन और ये हो गया एल्कायन। ये हमारे पास बेटा प्रायोरिटी ऑर्डर है। सबसे पहले कार्बोक्सिलिक एसिड, सल्फोनिक एसिड, उसके बाद सारे कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव्स, फिर cyanide, isocyanide, aldehyde, ketone, alcohol. Alcohol की कम प्रायोरिटी है, ध्यान रखना, ठीक है। तो मेनली जो काम आते हैं वो पता है कौन से होते हैं जो आपको याद होना चाहिए। मेनली जो काम आते हैं COH है ना, एल्डिहाइड, कीटोन, अल्कोहल। सबसे ज्यादा क्लैशेस और सबसे ज्यादा कंफ्यूजन इनमें ही होता है, तो याद रखना सबसे ज्यादा carboxylic acid, then aldehyde, then ketone and then alcohol. एक तरीके से रिडक्शन करते जाओ तो सबसे ज्यादा ऑक्सीडाइज प्रोडक्ट क्या होता है, कार्बोक्सिलिक एसिड। रिडक्शन कराएँगे तो उसके बाद हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड के बाद क्या आ गया, एल्डिहाइड, कीटोन, उसके बाद <clears throat> अल्कोहल। क्लियर बेटा, देख लो ध्यान से। ये ऑर्डर है of seniority of functional group, यानी कि सीनियर मोस्ट फंक्शनल ग्रुप कौन सा होगा। अब हम बात कर लेते हैं कुछ प्रीफिक्स और सफिक्स की। तो अब हम कुछ मेजर यानी कि जो इंपॉर्टेंट फंक्शनल ग्रुप है, जो मेनली जहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं, उनके प्रीफिक्स और सफिक्स लिख लेते हैं। किसी भी कंपाउंड में बेटा अगर लिखा हुआ है क्या, सी डबल ओ एच, तो हमें पता होना चाहिए कि इसका प्रीफिक्स और सफिक्स क्या होता है। क्लियर? तो अगर हम बात करें इसके प्रीफिक्स की, पहले सारे फंक्शनल ग्रुप लिख देती हूँ, ठीक है। ये हो गया हमारे पास कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया, उसके बाद साइनाइड हो गया किसी भी कंपाउंड में, तो उसका प्रीफिक्स और सफिक्स क्या होगा, जो भी इंपॉर्टेंट है हम उनको डिस्कस कर लेते हैं। उसके बाद एल्डिहाइड हो गया है ना, उसका प्रीफिक्स सफिक्स। उसके बाद कीटोन हो गया, उसका प्रीफिक्स सफिक्स है ना। उसके बाद हमारे पास अल्कोहल हो गया, उसका प्रीफिक्स सफिक्स, ठीक है। उसके बाद हमारे पास एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड हो गया, हाँ ठीक है। ये मेन मेन है बेटा, इनका हमें पता होना चाहिए। इधर हो गया कार्बोक्सिलिक, साइनाइड, एल्डिहाइड, क्लियर। उसके बाद मैं आपको नियो, टर्ट, ब्यूटाइड इनके बारे में भी बता दूँगी, ठीक है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं इनके प्रीफिक्स और सफिक्स की। तो ध्यान से देखना बेटा, सबसे पहले इसके प्रीफिक्स की बात करते हैं, है ना। इसका प्रीफिक्स, हालाँकि उसकी जरूरत कभी नहीं पड़ती है, लेकिन मान लो कभी सी ओ ओ एच अगर प्रीफिक्स की तरह यूज हो गया तो इसका प्रीफिक्स होता है बेटा दैट इज कार्बोक्सी। इसका सफिक्स क्या होता है बेटा, इसका सफिक्स होता है ओइक एसिड। क्या बेटा, ओइक एसिड। और आपने कार्बोक्सिलिक एसिड के कार्बन को पेरेंट चेन में कंसीडर नहीं किया है तो सफिक्स क्या होता है बेटा, दैट इज कार्बोक्सिलिक एसिड। रिपीट कर देती हूं बेटा, पॉइंट ध्यान से सुनना। अगर आपने लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन में उसमें आपने कार्बन को कंसीडर नहीं किया है तो। नेक्स्ट बेटा इसका क्या होगा, है इसका अगर हम बात करें प्रीफिक्स की, तो प्रीफिक्स तो सबको पता है क्या, इसका जो प्रीफिक्स है वो हम क्या लिखते हैं बेटा, दैट इज साइनो। क्लियर? अगर कोऑर्डिनेशन कंपाउंड होता तो हम क्या बोलते हैं बेटा, साइनिडो। इसका सफिक्स क्या होता है, इसका सफिक्स होता है बेटा, एक तो होता है दैट इज नाइट्राइल, और इसके कार्बन को हमने अगर पेरेंट चेन में कंसीडर नहीं किया तो इसका सफिक्स होता है कार्बो नाइट्राइल। नेक्स्ट बेटा इसका ये एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है, इसका प्रीफिक्स क्या होता है, इसका प्रीफिक्स दो होता है भाई। इस केस में <clears throat> इसका प्रीफिक्स क्या होता है, जब इसके प्रीफिक्स की बात करें तो ये होता है फॉर्माइल। क्लियर? इसके सफिक्स की अगर हम बात करें तो इसका सफिक्स क्या होता है, इसके सफिक्स दो होते हैं। एक तो हमारे पास क्या होता है, अल। क्या होता है बेटा, अल। और इसके कार्बन को अगर हमने पेरेंट चेन में इन्वॉल्व नहीं किया है तो उस केस में इसका सफिक्स होता है कार्बेल्डिहाइड। क्या बेटा, कार्बेल्डिहाइड। नेक्स्ट देखना बेटा, ये हमारे पास कीटोन फंक्शनल ग्रुप है। इसकी अगर हम प्रीफिक्स की बात करें, इसके अगर हम प्रीफिक्स की बात करें तो इसका प्रीफिक्स क्या होता है, दैट इज ऑक्सो, है ना, या फिर कीटो। और इसका सफिक्स क्या होता है बेटा, इसका सफिक्स होता है दैट इज O N E. Clear है? ये अल्कोहल फंक्शनल ग्रुप है, इसका प्रीफिक्स क्या होता है बेटा, इसका प्रीफिक्स होता है दैट इज हाइड्रोक्सी, और इसका सफिक्स क्या होता है, इसका सफिक्स होता है दैट इज ओल। ये अल होता है, ये ओल होता है। देख लो बेटा ध्यान से। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट प्रीफिक्स हैं, सफिक्स हैं जो मैंने आपको बता दिया है, उसको ध्यान से देखो बेटा एक बार, ठीक है। ये आपको मेन मेन मैं बता रही हूँ बेटा, जहां से हमारा क्वेश्चन बन सकता है। सेम इसी तरीके से बेटा हम बात कर सकते हैं कि आइसो क्या होता है, है ना, नियो क्या होता है, क्योंकि आइसो और नियो को IUPAC nomenclature में कंसीडर किया जाता है। आइसो क्या होता है बेटा, iso means second last carbon पे एक मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है। I am repeating once again, कोई एक पेरेंट चेन जा रही है, उसके सेकंड लास्ट कार्बन पे अगर एक मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है तो उसे हम बोलते हैं आइसो। ध्यान से देखना बेटा, मान लो ये इस तरीके से था, C H three, C H two, है ना, सी एच टू, ये आगे भी कुछ भी लग जाए, क्लोरीन लग जाए, अल्कोहल लग जाए, कोई भी ग्रुप लग जाए, अगर इस चेन के लास्ट का है, ये रहा लास्ट, इसका सेकंड लास्ट कार्बन पे अगर एक मिथाइल ग्रुप लग जाए तो मिथाइल मतलब सी एच थ्री, तो अब ये क्या कहलाएगा, ये कहलाएगा आइसो। उसके बाद ये टोटल कार्बन कितने हैं, ये टोटल चार कार्बन है, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, आइसोब्यूटाइल। अगर यहाँ पे क्लोरीन लग जाए आइसोब्यूटाइल क्लोराइड, अगर यहाँ पे OH लग जाए आइसोब्यूटाइल अल्कोहल। क्लियर? सेम उसी तरीके से बेटा नियो क्या होता है, नियो होता है सेकेंड लास्ट कार्बन पे दो मिथाइल ग्रुप। जैसे कि ध्यान से देखना, एक चेन थी C H three, C H two, है ना, सी एच टू, ये चेन आगे भी बनती चली जा रही है मान लो। उस केस में ये यहाँ से चेन अभी चल रही है तो इसका लास्ट है ये, ये है second last. Second last carbon पे दो methyl group, second last carbon पे दो मिथाइल ग्रुप, तो अब यहां पर वर्ड क्या होगा यूज बेटा, नियो। ये टोटल कितने हैं, पांच, तो क्या बोलेंगे, नियोपेंटाइल, है ना। दोनों का एक एक एग्जाम्पल करवा देती हूँ, ध्यान से देखना बेटा, है ना। C H three, C H two, है ना, यहां पर क्लोरीन लगा दिया, ये सेकेंड लास्ट कार्बन था हमारे पास। उसी तरीके से बेटा C H three, C H, अब तो यहाँ पर एक कार हाइट वो कम हो जाएगा ना, इसकी तो वैलेंसी कंप्लीट हो गई है, है ना, तो ये हो जाएगा सी इस तरीके से, ठीक है। दो तीन चार, इधर भी एक हाइड्रोजन एक्स्ट्रा है, समझाने के चक्कर में हो गया वो, है ना। ध्यान से देखना बेटा, यहाँ पर ये कंपाउंड है that C H three C H two, ठीक है, यहाँ पर ये चेन चल रही है, तो इस केस में इधर है C H three, C H three, C H three, है ना, सी एच टू, इधर ओ एच आ गया। तो अब यहां से चेन शुरू हो रही है, इस चेन में सेकेंड लास्ट कार्बन पे दो मिथाइल ग्रुप है, तो ये क्या हो गया, नियो। टोटल कार्बन कितने हैं, पांच, नियो पेंटाइल। फंक्शनल ग्रुप कौन सा लगा हुआ है, अल्कोहल, तो नियो पेंटाइल अल्कोहल हो गया। क्लियर? उसी तरीके से बेटा यहां पर क्या हो जाएगा, ये हमारी पूरी चेन थी और इसमें सेकेंड लास्ट कार्बन पे एक मिथाइल ग्रुप लगा हुआ है, तो क्या बोल सकते हैं इसको, आइसोप्रोपाइल क्लोराइड। इजी, क्या बोलेंगे बेटा, आइसोप्रोपाइल क्लोराइड। देख लो बेटा ध्यान से इसे एक बार। सेम उसी तरीके से हम सेकेंडरी और टर्शियरी वर्ड भी यूज करते हैं, ठीक है। तो क्या होता है बेटा, सेकेंडरी सेक भी यूज करते हैं, that is secondary, और टर्ट भी यूज करते हैं जिसे हम बोलते हैं टर्शियरी।
कॉमन सी चीजें बेटा नहीं पता होती, बहुत कंफ्यूजन्स रहते हैं इन चीजों में, उसको क्लियर कर लेते हैं, फिर एग्जाम्पल प्रैक्टिस करेंगे। ध्यान से देखना बेटा, सेकेंडरी का मतलब क्या है? सेकेंडरी का मतलब यह है जो आपका सब्स्टिट्यूएंट या फंक्शनल ग्रुप है, जो भी आपका फंक्शनल ग्रुप है वो जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो कार्बन खुद कैसा है? सेकेंडरी है। वो कार्बन कैसा है बेटा? सेकेंडरी है, उसे हम कहते हैं सेकेंडरी। क्लियर? उसी तरीके से बेटा टर्ट टर्ट वर्ड कब यूज करते हैं बेटा? टर्शियरी वर्ड हम यूज करते हैं जब फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो कार्बन खुद टर्शियरी हो। वो कार्बन खुद कैसा है बेटा? टर्शियरी। तो ध्यान से देखना, सी एच थ्री ये कार्बन है, ठीक है, है ना। अब ये कार्बन आगे जिससे भी जुड़ेगा, ये कार्बन आगे जिससे भी जुड़ने वाला है वो क्लोराइड हो सकता है, अल्कोहल हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। बट ये कार्बन खुद कैसा है? ये कार्बन खुद कैसा है? ये कार्बन खुद थ्री डिग्री है, इसलिए यूज होता है टर्ट, ठीक है, टर्ट। उसके बाद यहां पर जब ये मान लो जुड़ गया OH से, ठीक है, अब इसका कॉमन नेम लिखना है तो आप क्या लिखोगे? टर्ट। टोटल कार्बन कितने हैं? टोटल कार्बन कितने हैं? चार। कितने हैं? चार। तो वर्ड यूज करोगे ब्यूटाइल, फंक्शनल ग्रुप क्या है? अल्कोहल, तो इसे बोलते हैं टर्ट ब्यूटाइल अल्कोहल, या हम बोल सकते हैं टर्शियरी ब्यूटाइल अल्कोहल। इस केस में क्या होता है? इस केस में मान लो C H three C H two है ना, इधर कार्बन है, इधर C H three group present है। अब ये आगे किसी से भी जुड़ा हुआ है, ये आगे किसी से भी जुड़ा हुआ हो, लेकिन इस कार्बन की राइट नाउ डिग्री क्या है? टू डिग्री। ये कार्बन खुद कैसा है? टू डिग्री। तो फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है उस कार्बन की खुद की डिग्री अगर टू डिग्री है तब हम यूज करते हैं सेक या सेकेंडरी। और उस केस में टोटल कार्बन कितने हैं? चार। तो इसे हम क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे सेकेंडरी ब्यूटाइल अल्कोहल। बहुत माइनर माइनर से डिफरेंस है, बट डिफरेंस है। समझ आ गया बेटा? इसको डेफिनेशन में लिखने का कोई सेंस नहीं है। यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से उस कार्बन की डिग्री थ्री है, यानी कि वो डायरेक्टली तीन कार्बन से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर फंक्शनल ग्रुप जिस कार्बन से है उसकी डिग्री टू है। देख लो बेटा ध्यान से, क्लियर? तो अब हमने यहां तक बात कर ली है नॉमेनक्लेचर करते टाइम फॉर्मूला क्या है। सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट विद their position, सबसे पहला काम है लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन को सिलेक्ट करना, उसके बाद नंबरिंग करना। नंबरिंग का प्रायोरिटी ऑर्डर सबसे पहले फंक्शनल ग्रुप, अगर उसमें एक से ज्यादा फंक्शनल ग्रुप है तो जो सीनियर मोस्ट है वो फंक्शनल ग्रुप माना जाएगा, बाकी सब सब्स्टिट्यूएंट माने जाएंगे और नॉमेनक्लेचर में उनका प्रीफिक्स लिखा जाएगा। उसके बाद डबल बॉन्ड को प्रायोरिटी देनी है, फिर ट्रिपल बॉन्ड और उसके बाद सब्स्टिट्यूएंट।
उसके बाद जब नॉमेनक्लेचर कर रहे हैं तो उसके बाद आपको लिखना है रूट वर्ड, फिर एन इन आयन विद दिया पोजीशन एंड उसके बाद फंक्शनल ग्रुप। क्लियर बेटा? तो कुछ बेसिक सी चीजें थी, हमने रिवाइज किया। अब हम एग्जाम्पल प्रैक्टिस करते हैं। That's all about the IUPAC naming. सारे की पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए, लेकिन हर एग्जाम्पल में क्या डिफरेंस आ जाता है, क्या चीजें आ जाती हैं कॉमन नेम से IUPAC लिखने में, तो जो इंपॉर्टेंट चीज है उसको हम कवर करते हैं, इजीएस्ट एग्जाम्पल से उठाते हैं। नंबर वन देखना बेटा, C H four. C H four जो होता है इसका नाम देना बहुत ही मुश्किल है। लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन, एक ही कार्बन है इसमें तो, क्या बेटा सी एच फोर में तो एक ही कार्बन है, ना सब्स्टिट्यूएंट है ना कंपाउंड साइक्लिक है, सीधे रूट वर्ड पे आते हैं तो यूज करेंगे मिथ, सारे सिंगल बॉन्ड है मीथेन, और एक ही कार्बन है तो काहे की पोजीशन। नेक्स्ट हम बात करते हैं बेटा that is isopropyl alcohol. Isopropyl alcohol, अब बात करते हैं बेटा आइसोप्रोपाइल। अभी अभी हमने सीखा व्हाट इज आइसोप्रोपाइल। मान लो ये हमारे पास एक लॉन्गेस्ट चेन जा रही थी C H three C H two, है ना, क्लोरीन जुड़ा हुआ है और सेकेंड लास्ट कार्बन से, सेकेंड लास्ट कार्बन से एक मिथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है, तो ये क्या हो गया आइसोप्रोपाइल क्लोराइड। हमें अब इसका नॉमेनक्लेचर करना है। पहला काम लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन को सिलेक्ट करना, ये हो गई longest chain of carbon without any branching consider. Clear? तो अब इस केस में नंबरिंग करनी है। नंबरिंग का प्रायोरिटी ऑर्डर था फंक्शनल ग्रुप। क्या कोई फंक्शनल ग्रुप है? नहीं। क्या कोई डबल बॉन्ड है? नहीं। क्या कोई ट्रिपल बॉन्ड है? नहीं। तो अब प्रायोरिटी किसको दोगे? सब्स्टिट्यूएंट। लेकिन ऐसा तो नहीं कर सकते वन टू, एक सिंक्रोनाइजेशन होगा, कंटिन्यूस चलेगी, ऐसा नहीं होगा वन टू थ्री कुछ भी कर दो। क्लियर? तो यहां से नंबरिंग करो या यहां से करो, उसको तो सेकेंड ही पोजीशन मिलनी है। तो क्या आ गया बेटा वन टू थ्री। अब बताओ इसका नाम क्या होगा? इसका नाम हो जाएगा, सबसे पहले लिखा जाता है substituent with their position. Substituent है क्लोरो, क्लियर? तो क्या बोलेंगे टू क्लोरो। क्या आ जाएगा बेटा? तीन कार्बन है, रूट वर्ड प्रॉप, सारे सिंगल बॉन्ड है, एन, टू क्लोरो प्रोपेन। <clears throat> देख लो बेटा, क्लियर है एकदम? तो हमने आइसोप्रोपाइल क्लोराइड से पहले इसका नाम लिखा, फिर हमने इसका नॉमेनक्लेचर करा। नेक्स्ट है बेटा नियोपेंटाइल अल्कोहल। नियोपेंटाइल क्या होता है? अभी मैंने आपको बताया, एक चेन है, उसके सेकंड लास्ट कार्बन पे दो मिथाइल ग्रुप है और टोटल कार्बन पांच होने चाहिए। तो आप कैसे अरेंज करोगे बेटा? सी एच थ्री, ये कार्बन हो गया, ठीक है, इसके साथ दो सी एच थ्री ग्रुप लगे हुए हैं और ये हो गया सी एच टू और ये हो गया अल्कोहलिक ग्रुप। ये हो गया हमारा काम। तो ये हो गया neopentyl alcohol. Longest chain of carbon को सिलेक्ट किया तो हमने फंक्शनल ग्रुप था <clears throat> तो इसको प्रायोरिटी मिलनी थी, तो यहां से ये हो गई longest chain of carbon. Numbering कहां से करेंगे? यहीं से करेंगे।
क्योंकि फंक्शनल ग्रुप को प्रायोरिटी मिलेगी। इसको मिलेगा वन, इसको मिलेगा टू, इसको मिलेगा थ्री। तो ध्यान से देखो इस एग्जाम्पल में क्या कोई सब्स्टिट्यूएंट है? बिल्कुल है, यहाँ पर एक सब्स्टिट्यूएंट है, ये दो मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं। क्लियर? तो सब्स्टिट्यूएंट के नाम क्या होते हैं, जैसे कि है ना, मैं आपको बता देती हूँ नेम ऑफ सब्स्टिट्यूएंट्स, नेम और I can say prefix of substituents. बड़े इजी इजी से है बेटा, है ना। सबसे पहले हमने बात कर ली, जैसे कि, अ, अभी हमारे पास क्या था, सी एच थ्री, एक कार्बन वाला एल्केन है जिसमें से एक हाइड्रोजन हट गया, तो मीथेन से एक हाइड्रोजन हट जाए मीथेन, दो हाइड्रोजन हट जाए मिथाइलीन। क्लियर? तो यहाँ से हटा हुआ है तो ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है मिथाइल। तो हम आर नॉर्मली यूज कर लेते हैं किसके लिए, एल्काइल ग्रुप के लिए। क्लियर बेटा? नेक्स्ट अगर हम बात करें दो कार्बन वाले, इथेन से एक हाइड्रोजन हटाओगे सी एच, तो इसको और कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, C H two C H three. इसके लिए प्रीफिक्स क्या यूज होगा, इथाइल। क्लियर? नेक्स्ट अगर एन ओ टू है तो उसके लिए प्रीफिक्स यूज होता है नाइट्रो। क्या यूज होता है बेटा, नाइट्रो। साइनाइड के लिए तो लिख ही लिया। अगर हैलोजन है तो उसके लिए यूज करते हैं हेलो, यानी कि क्लोरीन है तो क्लोरो, ब्रोमीन है तो ब्रोमो, आयोडीन है तो आयोडो। उसी तरीके से बेटा अगर ओ आर ग्रुप लगा हुआ है तो इसे क्या बोलते हैं बेटा, एल्कॉक्सी। एल्कॉक्सी, जैसे कि ओ सी एच थ्री, एक कार्बन है तो इसके लिए हम क्या बोलेंगे बेटा, मिथॉक्सी। अगर ये होता ओ सी टू एच फाइव, दो कार्बन है, इसे बोलेंगे बेटा इथॉक्सी। क्लियर? देख लो बेटा इसे ध्यान से। तो ये कुछ सब्स्टिट्यूएंट्स के भी नेम हो गए, देख लो बेटा ध्यान से। अब हम बात करते हैं बेटा, यहाँ से आपके कुछ कॉमन नेम्स की भी प्रैक्टिस होती जा रही है, जैसे कि ग्लिसरॉल। अब ग्लिसरॉल का फॉर्मूला क्या होता है? ग्लिसरॉल का फॉर्मूला होता है बेटा C H two O H, C H O H, C H two O H. That is the formula of GOSO, that is the uh, glycerol, that is the structure. सबसे पहला काम क्या है बेटा? सबसे पहला काम है लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन को सिलेक्ट करना। ये हो गया। नंबरिंग कहीं से भी कर लो, तीनों पे फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है और तीनों के तीनों फंक्शनल ग्रुप सेम है। यहां लिखा वन, यहां लिखा टू, यहां लिखा थ्री। जब तीनों सेम है तो तीनों ही सीनियर है। तीनों को कैसे लिखा जाएगा? तीनों का सफिक्स तो ओल होता है, आगे लिख देंगे ट्रायोल। क्लियर? तो क्या कोई सब्स्टिट्यूएंट है? ना। क्या कंपाउंड साइक्लिक है? ना। सीधे आते हैं रूट वर्ड पे। तीन कार्बन है तो ये क्या हो गया? प्रोप। सारे सिंगल बॉन्ड है, प्रोपेन।
वन टू थ्री ट्रायोल। देख लो बेटा ध्यान से, वॉवल्स अगर एकदम साथ में आ जाए ए ई आई ओ यू तो रिमूव कर देना है ई को, इथेन मीथेन प्रोपेन में जो भी ई आता है। अब ग्लाइकोल किसे बोलते हैं? ग्लाइकोल बोलते हैं बेटा C H two O H, C H two O H. इस केस में भी नंबरिंग कैसे करेंगे बेटा? ये हो गया हमारे पास रूट वर्ड, ये हो गया वन, ये हो गया टू, तो इसका नाम क्या हो गया बेटा? इथेन वन टू डायोल। क्लियर बेटा? सेम फंक्शनल ग्रुप था तो यहाँ पे सीनियर विनियर जैसा तो कुछ होगा नहीं। क्लियर? देख लो बेटा ध्यान से। नेक्स्ट एग्जाम्पल जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं क्या है वो, ध्यान से देखना बेटा, देखो ध्यान से। यहां पर अब इस केस में क्या कोई फंक्शनल ग्रुप है? नहीं, डबल बॉन्ड है, तो हमारे पास ये हो गया longest chain of carbon. Numbering करनी है वन टू थ्री फोर। अब इस केस में ना ही कंपाउंड साइक्लिक है ना सब्स्टिट्यूएंट है, तो सीधे रूट वर्ड पे आते हैं। चार कार्बन है, क्या लिखेंगे? ब्यूट। और उसके बाद हमें क्या रिप्रेजेंट करने हैं? दोनों, तो यहां पर डबल बॉन्ड की पोजीशन क्या है? वन, ट्रिपल बॉन्ड की क्या है? थ्री, तो क्या लिखेंगे? But one ene two yne. देख लो बेटा, but one ene two yne, ऐसे इसका नॉमेनक्लेचर करेंगे। सेम इसी तरीके से बेटा एलाइल और विनाइल ग्रुप क्या होते हैं ये भी हमें पता होना चाहिए, तो इसे भी हम एडअप कर देते हैं सेकेंडरी टर्शरी वाले पॉइंट के बाद। क्या बेटा, अगर हम बात कर रहे हैं एलाइल की या हम बात कर रहे हैं विनाइल की, सबसे पहले हम बात करते हैं ये एलाइल ग्रुप क्या होता है। एलाइल वर्ड यूज होता है बेटा, देखना C H three C H double bond C H two, ये जो हमारे पास ग्रुप है रिवर्स हो गया ये तो C H two double bond C H single bond C H two, ये है ना। वैलेंसी चेक कर लेना बेटा, कार्बन की वैलेंसी चार ही रखनी है। अब इस केस में यहाँ पर, अब इस केस में बेटा यहाँ पर ये वाला जो ग्रुप है ना, ये पूरा कहलाता है एलायल, है ना। तो अगर मैंने लिखा इस तरीके से, एलायल का मतलब ही क्या है? एलायल हम यूज करते हैं C H two double bond C H single bond C H two इसके लिए। अगर यहां पर ओ एच ग्रुप आ जाए तो इसे हम क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे बेटा एलायल अल्कोहल। सेम उसी तरीके से होता है बेटा विनाइल ग्रुप। विनाइल ग्रुप क्या होता है? C H two double bond C H, pi bonded carbon, वो भी दो कार्बन हो, उनसे डायरेक्टली कोई भी ग्रुप जुड़े तो उसको हम बोल सकते हैं विनाइल। ये पूरा ग्रुप कहलाता है बेटा विनाइल।
एग्जाम्पल देखना बेटा, अगर इस तरीके से होता C H two double bond C H single bond O H, तो इसे हम क्या बोलेंगे? इसे हम बोलेंगे that is vinyl alcohol. Clear बेटा, देख लो इसे ध्यान से, ये कहलाएगा विनाइल अल्कोहल। तो अब आ जाते हैं नॉमेनक्लेचर वापस। हमें क्या कॉमन नेम दे दिया बेटा? हमें कॉमन नेम दे दिया है allyl chloride. What is allyl? मैंने आपको अभी बताया तीन कार्बन है जिनमें से पहला वाला कार्बन पाई बॉन्डेड है, C H two double bond C H single bond C H two, ये हो गया एलायल। यहां पर आ गया क्लोरीन, ये हो गया एलायल क्लोराइड। अब इस केस में longest chain of carbon select करो, ये हो गई। नंबरिंग करो, कहां से करोगे? क्या कोई फंक्शनल ग्रुप है? नहीं है। क्या कंपाउंड साइक्लिक? नहीं। उसके बाद पाई बॉन्ड, पाई बॉन्ड इसके पास है। नंबरिंग हो गया, अब कंपाउंड का नाम लिख देते हैं। सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट लिखा जाता है विद your position, तो हमने लिखा, क्या लिखा बेटा? That is three chloro, root word में तीन कार्बन है, प्रॉप, पहले कार्बन पे पाई बॉन्ड, प्रोपीन लिख सकते हैं क्योंकि जब आप पोजीशन नहीं मेंशन करते बाय डिफॉल्ट माना जाता है वन पोजीशन पे होगा। क्लियर? देख लो बेटा ध्यान से इसे। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखना बेटा क्या दिया है हमें, सी एच के साथ दो सी एल लगे हुए हैं और एक सी एच टू है। पहला काम लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन को सिलेक्ट करना। अब नंबरिंग कहां से करें, किसको वन करें? क्या नंबरिंग में अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो होता है? ना, नहीं होता। नाम लिखने में अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो होता है। तो अब इस केस में वन किसको दोगे? जिसके पास दो सब्स्टिट्यूएंट है। इस कार्बन के पास दो सब्स्टिट्यूएंट है, इसके पास एक ही है। तो नंबरिंग कैसे होगी बेटा देखना, वन टू। नाम लिखते टाइम अल्फाबेटिकल ऑर्डर। तो सब्स्टिट्यूएंट ब्रोमो क्लोरो क्लोरो, तो इसका नाम हो जाएगा two bromo one one dichloro ethane. देख लो बेटा नाम मैच भी करते चलना, साथ साथ प्रैक्टिस करते जाओ, ठीक है। नेक्स्ट बेटा यहाँ पे ध्यान से देखो, पहला काम लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन को सिलेक्ट करना। O C H three, O C H three, क्या नाम है इन सब्स्टिट्यूएंट के? मिथॉक्सी। ये हो गया अपना लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन, तो इसका नाम क्या हो जाएगा बेटा? वन टू, कहीं से भी कर दो दोनों तरफ सेम प्रीफिक्स है, वन टू।
dimethoxy ethane. Clear है बेटा, क्या नाम हो जाएगा? One two dimethoxy ethane. Next, longest chain of carbon, already compound कैसा है? Cyclic. No substituent, no functional group, no pi bond, no triple bond. तो अकॉर्डिंग टू फॉर्मूला सबसे पहले क्या लिखा जाएगा? साइक्लो। रूट वर्ड में छह कार्बन है, हेक्स, सारे सिंगल बॉन्ड है, एन, साइक्लोहेक्सेन। नेक्स्ट कंपाउंड हमारे पास क्या है? This is. अब इस केस में एक फंक्शनल ग्रुप है, यानी कि नंबरिंग तो उसी कार्बन से होगी, तो हमने लिखा यहाँ पर one two three four five six. अब इस केस में नंबरिंग करते टाइम कोई भी सब्स्टिट्यूएंट नहीं है, नहीं है। क्या कंपाउंड साइक्लिक है? यस, तो लिखा जाएगा साइक्लो। उसके बाद थर्ड क्या था? रूट वर्ड। रूट वर्ड में कितने कार्बन है? छह, तो साइक्लोहेक्स। क्या पाई बॉन्ड है? बिल्कुल है। कितने हैं? दो हैं, एक तो सेकंड पोजीशन पे और एक फिफ्थ पोजीशन पे, तो cyclohex two five diene, double bond का सफिक्स क्या था? ईन, और वन पोजीशन पे लगा हुआ है ओल, तो हो जाएगा वन ओल। अगर पोजीशन में मेंशन ना करती तो वो क्लियर था क्या कि वो वन पोजीशन पे ही लगा हुआ है। देख लो बेटा ध्यान से। नेक्स्ट है हमारे पास कंपाउंड, देखना, that is H C O H. अब इस केस में ये जो एच सी ओ एच है, इसका कॉमन नेम की अगर मैं बात करूं, इसका कॉमन नेम जो होता है वो तो क्या होता है बेटा? That is formic acid. Formic acid. अब एक ही कार्बन है लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन में, और इस केस में इसका नाम क्या हो जाएगा? No cyclic compound, no substituent, root word में एक कार्बन, मीथेनोइक एसिड। क्लियर बेटा? नेक्स्ट कंपाउंड देखना, इसमें लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन को सिलेक्ट करना है, ठीक है, तो ध्यान से देखना बेटा, वन टू थ्री, ठीक है। अब इस केस में प्रायोरिटी ऑर्डर नंबरिंग में हमने फंक्शनल ग्रुप को दिया, अब कंपाउंड का नाम लिखना है। क्या कोई सब्स्टिट्यूएंट है? नहीं। क्या कंपाउंड साइक्लिक है? यस। रूट वर्ड में कितने कार्बन है? तीन, साइक्लोप्रॉप। क्या कोई डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड है? यस, डबल बॉन्ड है। टू ईन और वन पोजीशन पे सी ओ एच लगा हुआ है। इस सी ओ एच के कार्बन को हमने पेरेंट चेन में कंसीडर नहीं किया तो इसका पूरा नाम लिखा जाएगा क्या? वन कार्बोक्सिलिक एसिड। अगर ये कार्बन पेरेंट चेन के अंदर होता तो इसका सफिक्स होता ओइक एसिड। देख लो बेटा ध्यान से।
नेक्स्ट कंपाउंड है हमारे पास ये, इसका नाम क्या हो जाएगा बेटा? इजी है, साइक्लो हेक्स, सारे सिंगल बॉन्ड है, साइक्लोहेक्सेनोन, ये हो गया कीटोन। नेक्स्ट, अब इस केस में बेटा मैंने यही कहा था जंगल में राजा एक ही होता है। अब आपको याद होना चाहिए प्रायोरिटी ऑर्डर। आपको दिख रहा होगा कि इसमें तो कीटोन भी फंक्शनल ग्रुप है और OH भी फंक्शनल ग्रुप है। क्या कहा था? If more than one functional group are present then senior most functional group are is considered as functional group, rest are considered as substituent and their prefix are written alphabetically. जंगल में राजा एक ही होता। इन दोनों में से सीनियर मोस्ट कौन है? तो मैंने आपको याद करवाया था और बोला भी था, सबसे ज्यादा ये यूज होते हैं, carboxylic acid, cyanide, aldehyde, ketone, alcohol. Clear? तो यहाँ पे इसको वन मिल गया, टू, उसके बाद तो ये तो प्रीफिक्स हो गया, तो सेकंड पोजीशन पाई बॉन्ड को मिलेगी ना, क्योंकि नंबरिंग का ऑर्डर क्या था? Functional group, then pi bond, then triple bond and then last में क्या था बेटा? That is <clears throat> substituents. Three four five. अब ये सब्स्टिट्यूएंट है, भूल जाओ ये अल्कोहल है, और अगर OH सब्स्टिट्यूएंट है तो what is the prefix of OH? Hydroxy, position के साथ मेंशन कर दो, five hydroxy cyclopent two ene one one. देख लो बेटा ध्यान से, ये नाम हो जाएगा इस कंपाउंड का। तो ये जितने भी केसेस मैं आपको करवा रही हूँ ना, सब अपने आप में एकदम अलग हैं। नेक्स्ट देखना बेटा, नेक्स्ट नेक्स्ट एग्जाम्पल देखना, that is, अब इस केस में वो कौन है सीनियर मोस्ट बेटा? साइनाइड। क्लियर? तो one two three four five हो गया इसका नॉमेनक्लेचर, क्योंकि अब तो बाकी सारे सब्स्टिट्यूएंट हो गए, तो अब इस केस में इनका नाम देना है। और अब सी एच ओ और ओ एच ग्रुप अब सब्स्टिट्यूएंट हो गए, तो सब्स्टिट्यूएंट को कैसे लिखा जाता है? अल्फाबेटिकली। अल्फाबेटिकली इसका प्रीफिक्स क्या था? फॉर्माइल। इसका प्रीफिक्स क्या था? हाइड्रोक्सी। तो इन दोनों में से पहले अल्फाबेट में कौन आता है? फॉर्माइल। इसका नाम हो जाएगा five formyl four hydroxy cyclopent two ene one. बेटा सी एन ग्रुप का कार्बन अगर पेरेंट चेन में कंसीडर नहीं हुआ है तो सफिक्स होगा कार्बोनाइट्राइल।
क्लियर बेटा? मिथाइल अल्कोहल क्या होता है? मिथाइल होता है सी एच थ्री, ये होता है ओ एच, इसका नाम क्या हो जाएगा? मीथेनॉल। कॉमन नेम दे दिया था बेटा, देख लो ध्यान से दोनों एग्जाम्पल्स। नेक्स्ट हम बात करते हैं एलाइल अल्कोहल। तो एलाइल ग्रुप किसे बोलते हैं बेटा? C H two double bond C H single bond C H two, ये ग्रुप कहलाता है बेटा एलाइल। अब इस केस में अगर इधर ओ एच आ जाए तो ये कहलाएगा एलाइल अल्कोहल। नंबरिंग तो यहीं से होगी, क्लियर? तो वन टू थ्री क्या हो गया कंपाउंड का नाम? ये हो गई हमारी लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन, ये हो गई नंबरिंग, इसका नाम हो जाएगा that prop two ene, second, second position पे ईन लगा हुआ है, वन ओल। क्या नाम आ जाएगा बेटा? Prop two ene one ol. देख लो बेटा इसे ध्यान से। नेक्स्ट है हमारे पास that is tert butyl alcohol. What is tert butyl? Total चार कार्बन है और अल्कोहलिक ग्रुप जिस कार्बन से जुड़ा हुआ है वो खुद टर्शियरी है, तो ये हो गया थ्री डिग्री कार्बन, ठीक है, इसके साथ ओ एच जुड़ा हुआ है। अब इस केस में ना हमें करना है इसका नॉमेनक्लेचर। ये हो गया हमारा longest chain of carbon atom, one two three, और इस केस में इसका नाम हो गया टू मिथाइल, क्योंकि अब ये तो हो गया prefix, two methyl propane two ol. Clear? देख लो बेटा ध्यान से। नेक्स्ट बेटा सेम इसी तरीके से हाइड्रोकार्बन्स में होता है, जो कि हमारे पास बॉन्ड लाइन फॉर्म में होते हैं। ये कार्बन को रिप्रेजेंट कर रहा है, अगर ये ऐसे होता तो ये इथाइल ग्रुप को रिप्रेजेंट करता। इनका नंबरिंग करना है, सेम रूल फॉलो होते हैं, ठीक है। वन टू, तो ये दो मिथाइल ग्रुप हो गए, one two dimethyl cyclohexene. Clear? ये बहुत ही बेसिक से रूल्स है बेटा, जो हमें काम आते हैं, जो हमें हेल्प करते हैं आइडेंटिफाई करने में। क्लियर? उसी तरीके से बेटा हमने अमीन के कुछ कंपाउंड्स डिस्कस नहीं किए हैं, अमीन हो गया है ना, उनके भी कुछ एग्जाम्पल्स डिस्कस कर लेते हैं। तो ध्यान से देखना बेटा, कुछ कॉमन हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं किसकी, that is N H two की, है ना, अमीन, जिसमें भी अमीन ग्रुप प्रेजेंट होता है। क्लियर? अमीन हो गया है ना, एस्टर हो गया है ना, और ईथर हो गया। तीनों का देखना बेटा ध्यान से, है ना। एक रह गया that is amide.
है ना। एकदम ध्यान से देखना बेटा। सबसे पहले हम बात करते हैं अमीनो ग्रुप की। जैसे कि कोई कंपाउंड हमें दे दिया C H three C H two N C H three C H three. Ester में हमने ले लिया C H three C H two C double bond O O C H three. Ether में हमने ले लिया C H three C H two O C H three, है ना। अमाइड में हमने ले लिया C H three C H two C H two C double bond O N H two, है ना। सबसे पहले हम बात करते हैं बेटा अमीन ग्रुप की। अमीन ग्रुप में नाइट्रोजन आ जाता है। नाइट्रोजन जब डायरेक्टली एक कार्बन से जुड़ा हुआ होता है तो वो होता है प्राइमरी अमीन। जब डायरेक्टली दो कार्बन से जुड़ा हुआ होता है नाइट्रोजन डायरेक्टली तो वो होता है सेकेंडरी अमीन। और अगर नाइट्रोजन डायरेक्टली तीन कार्बन से जुड़ा हुआ होता है तो वो होता है टर्शियरी अमीन। अब इस केस में बेटा nitrogen longest chain of carbon में तो नहीं आ सकता, लेकिन उस नाइट्रोजन पे अगर कोई ग्रुप अटैच है तो उस कंपाउंड का नॉमेनक्लेचर हम कैसे करेंगे। तो ध्यान से देखना बेटा, नाइट्रोजन ये जितने भी तीन चेन इस कार्बन के साथ हैं, इस नाइट्रोजन के साथ जो तीन कार्बन जुड़े हुए हैं, उनमें से जो लॉन्गेस्ट चेन होगी वो आपकी पेरेंट चेन होगी। तो पेरेंट चेन यहां पर एक ही कार्बन था, यहां पर एक ही कार्बन था, यहां पर दो थे, ये हो गई लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन। अब इस केस में इस एन के साथ दो मिथाइल ग्रुप लगे हुए हैं तो इसका नॉमेनक्लेचर करना पड़ेगा और इसको एग्जैक्टली एन ही लिखते हैं। दो मिथाइल ग्रुप है तो क्या लिखेंगे बेटा, जैसे कि वन पोजीशन पे दो मिथाइल होते थे तो हम क्या लिखते थे, वन वन डाई मिथाइल। तो यहां पर एन पोजीशन पे दो मिथाइल है तो इसका नाम आ जाएगा एन, एन इसको रिप्रेजेंट कर रहा है डाईमिथाइल एन एन डाईमिथाइल। और पेरेंट चेन में कितने कार्बन है, दो, इथेन, और इसका सफिक्स क्या होता है, इथेनामीन। क्लियर? तो इस केस में बेटा ये जो अमीनो ग्रुप होता है इसका जो प्रीफिक्स होता है वो क्या होता है, अमीनो, और इसका जो सफिक्स होता है वो क्या होता है बेटा, दैट इज अमीन। उसी तरीके से बेटा एस्टर है, एस्टर में क्या करो आप, है ना, एस्टर में सफिक्स क्या होता है, ओएट। क्या होता है बेटा, ओएट। अब इस केस में एस्टर ग्रुप को पहचानते कैसे हैं, ध्यान से देखना बेटा, R C double bond O O H होता है तब तो ये एसिड होता है। इस हाइड्रोजन को हटाकर अगर कोई भी एल्काइल ग्रुप लगा दो तो ये एस्टर बन जाता है। इस हाइड्रोजन को हटाकर अगर NH2 group लगा दो, OH ग्रुप को हटाकर, है ना, ये कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव्स हैं, तो ये अमाइड बन जाता है। इस OH को हटाकर अगर हैलोजन लगा दो तो ये एसाइल हैलाइड बन जाता है या एसिड हैलाइड। तो इसको हम कार्बोक्सिलिक एसिड के डेरिवेटिव्स भी कहते हैं। अब इस केस में जब नॉमेनक्लेचर करना है तो क्या देखना है बेटा, इस केस में O के साथ जो ग्रुप लगा हुआ है उसको सबसे पहले लिख दो, मिथाइल लगा हुआ है। अगर C H two C H three होता तो इथाइल लिखते। बाकी ये आपका लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन है। कितने हैं बेटा, तीन कार्बन है, तो यूज होगा प्रोपेन और सफिक्स क्या है, ओएट। क्लियर, क्या है, ओएट। ईथर है, ईथर का कोई सफिक्स नहीं होता, इसको बिल्कुल प्रीफिक्स की तरह, मतलब बिल्कुल नॉर्मल नॉर्मल नॉमेनक्लेचर होता है इसका। तो भाई ओ ईथर की पहचान क्या होती है, आर ओ आर। क्लियर। अब इस केस में दोनों तरफ ऑक्सीजन के दोनों तरफ जो कार्बन की चेन है उसमें से जहाँ ज्यादा कार्बन एटम प्रेजेंट है वो आपकी लॉन्गेस्ट चेन हो जाएगी। जैसे कि इधर एक सी एच थ्री था और इधर दो कार्बन थे, तो ये लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन हो जाएगी। और ओ सी एच थ्री को क्या बोलते हैं, मिथॉक्सी, तो इसे बोलोगे मिथॉक्सी और इधर आ जाएगा that is, ये हो गया बेटा मिथॉक्सी और ये हो गया ईथेन। क्लियर। नेक्स्ट बेटा अमाइड। अमाइड ग्रुप में भी क्या होता है, इसमें सफिक्स क्या होता है, अमाइड ही होता है। सफिक्स क्या होता है बेटा यहाँ पर, अमाइड। तो इसका नाम लिख देते हैं, कैसे लिखते हैं, लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन को सिलेक्ट किया, क्या हो जाएगा, ना साइक्लिक है ना कोई सब्स्टिट्यूएंट है, तो ब्यूटेनामाइड, ब्यूटेनामाइड। क्लियर। तो इस तरीके से जो मेनली आते हैं, जो बेसिक्स आपको काम आते हैं आगे वाले चैप्टर्स के लिए, ये वो बेसिक रूल्स है बेटा, वो बेसिक नॉमेनक्लेचर है। क्लियर। मैं आपको कुछ कंपाउंड्स देती हूँ बेटा, उनका नॉमेनक्लेचर आप ट्राई करो तो आपको और अच्छे से क्लियर हो जाएगा। कंपाउंड मैंने आपको दिया है, फॉर एग्जाम्पल दैट इज हमारे पास अमीन के कुछ कंपाउंड्स डिस्कस कर लेते हैं, N H two C H two के साथ है होल फोर। अब इसमें एन एच टू जुड़ा हुआ है तो एक चीज तो क्लियर है कि इसमें अमीन ग्रुप प्रेजेंट है, है ना। C H, C H, C O O H, N H two, इस तरीके से कंपाउंड दे रखा है और आपको इसका नॉमेनक्लेचर करना है। तो आपका पहला काम क्या है? आपका पहला काम है कि आप इसको रिप्रेजेंट करोगे, इसको लिखोगे पहले। कार्बन की वैलेंसी चार होती है, सबसे पहले इसको ओपन करके लिखते हैं। तो क्या हो जाएगा बेटा, N H two as it is लिखते जाओ, कोई टफ नहीं होता बेटा। चार सी एच टू है, C H two, C H two, C H two, C H two, उसके बाद एक सी एच है और सी एच के पास सी ओ एच है। ये एन एच टू किससे जुड़ा हुआ है? इससे। पहला काम लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन को सिलेक्ट करना, कर लेते हैं भाई। One two three four five six, तो हमारे पास ये हो गई लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन। इस कार्बन को पेरेंट चेन में हमने ले लिया। नंबरिंग कहाँ से करेंगे? Priority order, functional group, then double bond, then triple bond और लास्ट में सब्स्टिट्यूएंट। ऑब्वियसली फंक्शनल ग्रुप है, बाकी सब क्या हो गए अब? प्रीफिक्स। एन एच टू का अब सफिक्स यूज नहीं होगा, अमीन। क्यों? क्योंकि जंगल में राजा एक ही होता है, हर कंपाउंड में फंक्शनल ग्रुप एक ही होगा जो सीनियर मोस्ट है, बाकी सब सब्स्टिट्यूएंट है। तो क्या हो जाएगा बेटा, one two three four five. Clear? क्या नाम हो जाएगा बेटा इस कंपाउंड का? इस कंपाउंड का नाम हो जाएगा, कहां पे क्या प्रेजेंट है, है ना। अरे रे, हम इसको कैसे भूल गए। One two three four five six, इधर और इधर अमीनो ग्रुप प्रेजेंट है, तो इसका नाम हो जाएगा two six di amino hexa one oic acid. देख लो बेटा ध्यान से, इस तरीके से हम इसका नॉमेनक्लेचर करेंगे। नेक्स्ट है ना, इसको देख लो बेटा, फिर एक और एग्जाम्पल प्रैक्टिस करते हैं। <clears throat> अगर हमें दे दिया जाए, है ना, एरोमेटिक कंपाउंड, तो हम क्या करेंगे? जैसे कि हमें कंपाउंड दे दिया कुछ इस तरीके से, इसका नॉमेनक्लेचर हम कैसे करेंगे देख लो बेटा।
इसका नॉमेनक्लेचर हम कैसे करेंगे? करो बेटा, पहली बात आपको ये देखना है जब भी कभी ऐसा हो साइक्लिक भी है और ओपन चेन भी है, तो हम पेरेंट चेन किसको माने? जब भी साइक्लिक भी हो और पेरेंट चेन भी हो, ओपन चेन भी हो, उस केस में जिसके साथ फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हुआ है वो हमेशा आपका पेरेंट चेन माना जाएगा, चाहे उसमें कम कार्बन एटम्स क्यों ना हो। अगर दोनों में कार्बन एटम बराबर है तो उस केस में हम क्या करेंगे, और उसमें कोई फंक्शनल ग्रुप भी नहीं है तो उसमें साइक्लिक कंपाउंड को पेरेंट चेन माना जाएगा। ये दो पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से रिपीट कर देती हूँ। अगर कंपाउंड साइक्लिक भी है और ओपन चेन भी है तो जिसके साथ फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हुआ है वो लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन बनाओगे, साइक्लिक अब प्रीफिक्स हो गया। अगर दोनों में कार्बन चेन बराबर है, एटम बराबर है और फंक्शनल ग्रुप है ही नहीं, तो साइक्लिक कंपाउंड को पेरेंट चेन मानेंगे। ध्यान से देखो बेटा, इस केस में ये फंक्शनल ग्रुप है भाई, ये फंक्शनल ग्रुप है, तो इस केस में ओपन चेन जिसके साथ ये फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हुआ है उसी को हम क्या मानेंगे, रूट वर्ड में लेंगे। तो ये हो गया हमारे पास, ये क्या हो गया हमारे पास, पेरेंट चेन। नंबरिंग कर देते हैं वन टू थ्री। अब इसके लिए क्या यूज करें, फिनाइल ग्रुप बोलते हैं इसे, तो इसके लिए क्या लिखा जाएगा बेटा, इसे, इसे हम बोलेंगे दैट इज टू फिनाइल। भाई सब्स्टिट्यूएंट को उनकी पोजीशन के साथ जरूर दिखा जाएगा, है ना। प्रोपेन, प्रोपेन और कुछ है, ए नहीं, नहीं है, वन पोजीशन पे है अमीन, प्रोपेनामीन। नहीं भी मेंशन करते तो भी क्लियर था कि वन पोजीशन पे ही होगा। देख लो बेटा ध्यान से, प्रोपेनामीन भी करेक्ट है। क्लियर हुआ बेटा, क्लियर हुआ? अगर क्लियर हुआ है, एक लास्ट एग्जाम्पल ध्यान से देखना बेटा, आपको ये भी बताना है उसमें कि नाइट्रोजन मतलब जो अमीन है वो वन डिग्री है, टू डिग्री है या थ्री डिग्री है। कंपाउंड है C H three N H C H two C H three, इसका नॉमेनक्लेचर कैसे करेंगे? अगेन पेरेंट चेन सेलेक्ट कर लेते हैं, पेरेंट चेन सेलेक्ट कर लिया तो ये हो गया पेरेंट चेन। नाइट्रोजन इस बार डायरेक्टली दो कार्बन से जुड़ा हुआ है तो ये कहलाएगी टू डिग्री अमीन है ये। क्लियर? एन पे जो ग्रुप जुड़ा हुआ होता है उसको एन पोजीशन के साथ दर्शाते हैं, तो ये क्या हो गया बेटा, एन मिथाइल इथेनामीन। क्लियर है बेटा? एक और एग्जाम्पल देखना बेटा ध्यान से, एग्जाम्पल हम्म, मैं आपको ये समझाना चाह रही थी कि कभी ओपन चेन भी हो और साइक्लिक भी हो। साइक्लिक वाले में नंबर ऑफ कार्बन एटम ज्यादा है तो जनरली ज्यादा कार्बन एटम वाले को रूट वर्ड माना जाता है, लॉन्गेस्ट चेन ऑफ कार्बन। लेकिन इस बार फंक्शनल ग्रुप किसके साथ जुड़ा हुआ है? ओपन चेन के साथ। तो उस केस में आपको क्या करना है, उस केस में जिसके साथ फंक्शनल ग्रुप जुड़ा हुआ है वो आपकी लॉन्गेस्ट चेन है, उसी के अकॉर्डिंग नंबरिंग होगी। सेकेंड पोजीशन पे क्या लगा हुआ है? साइक्लोपेंटाइल। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? टू साइक्लोपेंटाइल। इसको तो प्रोपेनोइक एसिड बोल सकते हैं, इसको ये भी बोल सकते हैं इथेन वन कार्बोक्सिलिक एसिड, या फिर ज्यादा अच्छा लगेगा प्रोपेन वन ओइक एसिड। सही दोनों हैं। क्लियर? तो बेटा IUPAC nomenclature में ज्यादा कंफ्यूज नहीं होना है, बस याद रखना है बेसिक रूल्स, यही सबसे ज्यादा काम आते हैं। तो मिलते हैं बेटा कमिंग चैप्टर्स में भी, तब तक के लिए all the very best and always stay motivated, क्योंकि बच्चों अभी वाला टाइम ऐसा ही होता है, सबसे ज़्यादा डिप्रेसिंग इसी टाइम पे हम फील करते हैं कभी-कभी, बट कोई नहीं, चिल करो, एंजॉय करो, अच्छे से पढ़ते रहो और इस माइंड मैप सीरीज से अपना रिवीजन करते रहो, ठीक है? ऑल द वेरी बेस्ट बच्चों, थैंक यू।